दोस्तों अगर आपको भी Google Pay Me Balance Check करते वक्त कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिल रहा है एंड दोस्तों अगर आप चाहते हो ये जो प्रॉब्लम है वो दोस्तों आपका सही हो जाए तो वीडियो को आप कंप्लीट देखो। इस वीडियो को देखने के बाद दोस्तों आप बहुत आसान तरीके से आप Google pay balance check problem को आप सोल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको दो तीन ऐसे तरीका बताऊंगा जिसको अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो दोस्तों आपका ये प्रॉब्लम जो है जैसे कि Google pay balance check problem ये दोस्तों आपका सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किए हैं तो सबसे पहले आप लाइक कर दीजिएगा और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ कर लीजिएगा। इससे होगा कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा तो आप हमारी वीडियो सबसे पहले वॉच कर सकते हैं। So without wasting time let's get started.
तो सबसे पहले तो दोस्तों हम ये जान लेते हैं कि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है वो क्यों क्रिएट होता है। दोस्तों कौन सा ऐसा रीजन रहता है जो कि दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर आपका जो, जो दोस्तों आपका नेटवर्क है वो दोस्तों अगर स्लो रहता है तब भी दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। और दोस्तों जो आपका बैंक का सर्वर है वो दोस्तों डाउन रहता है तो दोस्तों इस कंडीशन में भी दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलता है।
तो दोस्तों Google Pay एप्लीकेशन में अगर आप दोस्तों आप अपने बैलेंस चेक करते वक्त आपको कोई भी ऐसे प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है एंड अगर आप चाहते हो उसको सॉल्व करने के लिए तो ये आप कैसे कर सकते हैं, चलिए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको दोस्तों Google Pay एप्लीकेशन को कुछ इस तरह का होल्ड करके रखना होगा। Then दोस्तों उसके बाद आपको ऐप इन्फो वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों हो सकता है कि आपको ये ऑप्शन ना मिले तो आपको क्या करना होगा, आपको दोस्तों आपको अपने फ़ोन में सेटिंग का एप्लीकेशन जो है रहता है इसको आपको ओपन कर लेना है। जैसे आप ओपन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब आपको सिंपल सर्च बार में आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको ऐप लिख के सर्च कर देना होगा। जैसे आप दोस्तों आप ऐप लिखकर सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो अब जैसे आप दोस्तों ऐप लिखकर सर्च करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आपको इस तरह का करना होगा स्क्रॉल। स्क्रॉल करने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ऐप मैनेजमेंट। तो आपको सिंपल ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देना होगा। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। ऊपर से में देखने को मिलता है ऐप मैनेजमेंट। अगेन फिर दोस्तों आपको ऐप मैनेजमेंट पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। आपके फोन में जितना भी एप्लीकेशन होगा वो सारा एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाता है। तो अब दोस्तों आपको Google Pay एप्लीकेशन को आपको इधर खोजना होगा। आपका फोन में दोस्तों जितना भी एप्लीकेशन होगा वो सारा एप्लीकेशन आपको इधर देखने को मिल जाता है। तो सिंपल दोस्तों आपको इधर से Google Pay एप्लीकेशन को खोज लेना होगा एंड सिंपल आपको उस पर क्लिक कर देना है। एक बार जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब सिंपल दोस्तों आपको स्टोरेज यूजेस इस पर क्लिक कर देना है। Then इस पर क्लिक करने के बाद आपको दो ऐसे ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि क्लियर डाटा और एक आपको क्लियर कैश। तो सिंपल दोस्तों आपको क्लियर डाटा पर क्लिक कर देना है। Then आपको इधर से डिलीट पर क्लिक कर देना होगा। हो सकता है कि आपको क्लियर ऑल डाटा का ऑप्शन मिल रहा होगा तो सिंपल आपको उस पर भी क्लिक कर देना होगा। एंड इतना दोस्तों करने के बाद सिंपल आपको इधर से आ जाना होगा बैक। बैक आने के बाद दोस्तों आपको प्ले स्टोर को कर लेना होगा ओपन। Then play store को ओपन करने के बाद सिंपल आपको सर्च बार में आ जाना है। उसके बाद दोस्तों आपको जी पे लिखकर सर्च कर देना होगा। जैसे आप दोस्तों आप जी पे लिखकर सर्च करते हैं उसके बाद आपको देखने को मिलता है Google pay एप्लीकेशन। अब आपको क्या करना है, तो आप दोस्तों आपको इधर क्या करना है, अगर आपको Google pay एप्लीकेशन का प्ले स्टोर से अगर आपको इधर अपडेट का ऑप्शन हो रहा है तो आपको इधर से अपडेट कर लेना है। इससे होगा कि जो भी Google pay एप्लीकेशन में न्यू न्यू फीचर आया होगा आपको इसमें देखने को मिल जाता है। एंड ये भी हो सकता है कि अगर दोस्तों Google pay एप्लीकेशन का प्ले स्टोर से अपडेट आया है एंड अगर आप अपडेट ना करते हो तो क्या पता दोस्तों आप अपने Google pay balance check problem को आप सोल्व ना कर पाएँ। आपको दोस्तों क्या करना है, आपको प्ले स्टोर से Google pay एप्लीकेशन का अपडेट चेक कर लेना होगा। अगर अपडेट आए तो आपको अपडेट कर लेना है एंड उसके बाद सिंपल आपको ओपन कर लेना होगा। तो आप जैसे आप ओपन करते हैं तो आपको कुछ परमिशन देखने को मिलता है जिसको आपको इधर से अलाउ कर देना है। Then आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो दोस्तों आपको इधर डाल देना होगा। Then mobile number डालने के बाद सिंपल आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको देखने को मिलते हैं चॉइस एंड अकाउंट। तो अब दोस्तों आपको अपने गूगल अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों अगर आपके पास मल्टीपल्स अकाउंट है, एक से ज़्यादा दोस्तों अगर आपके पास गूगल अकाउंट है तो सिंपल आपको इस वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। Then दोस्तों आपको उस अकाउंट पर क्लिक कर देना होगा जिसको भी दोस्तों आप रखना चाहते हैं। और उसके बाद दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसे कि एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू। Then इस पर क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड कर दीजिएगा। उस ओटीपी को दोस्तों आपको इधर डाल देना होगा। ओटीपी डालने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना होगा। जैसे आप वेट करते हैं उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब सिंपल आपको अपने प्रोफाइल पर क्लिक कर देना है। Then इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अगर आपका ऑलरेडी पहले से ही बैंक अकाउंट ऐड है तो सही है, एंड अगर आपका इधर ऐड नहीं है पहले से दोस्तों बैंक अकाउंट तो दोस्तों आपका जो भी बैंक है उस बैंक पर आपको क्लिक करके दोस्तों आपको इधर से ऐड कर लेना होगा। अगर आपको इधर बैंक देखने को नहीं मिल रहा है वो आपका, तो सिंपल दोस्तों आपको सर्च बार में आ जाना है। उसके बाद जो भी आपका बैंक है उस बैंक का नाम दोस्तों आपको इधर डाल देना होगा। Then जैसे आप दोस्तों आप अपने बैंक का नाम डाल देते हैं उसके बाद जो भी आपका बैंक होगा वो आपको ऊपर से में शो करने को देखने को मिलता है। सिंपल आपको अपने बैंक पर क्लिक कर देना होगा। Then click करने के बाद सिंपल आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। Then continue पर क्लिक करने के बाद आपको कुछ परमिशन देखने को मिलता है जिसको आपको इधर से अलाउ कर देना होगा। और दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखना है, अगर आपके पास दोस्तों रिचार्ज नहीं है कोई भी तो आप दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट ऐड नहीं कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों जो आपका Google pay से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसमें दोस्तों आपका रिचार्ज होना चाहिए। रिचार्ज के साथ साथ दोस्तों कुछ मेन बैलेंस भी होना चाहिए, तभी दोस्तों आप अपने बैंक अकाउंट को आप ऐड कर पाएंगे। एंड उसके बाद जैसे ही आपका बैंक अकाउंट है वो ऐड हो जाता है, सिंपल आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना होगा। Then आपको इधर से आ जाना होगा बैक। बैक आने के बाद सिंपल आपको बैंक अकाउंट पर क्लिक कर देना है। Then आपका जो भी बैंक होगा इस पर क्लिक करके आपको सिंपल चेक बैलेंस इस पर क्लिक कर देना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो भी आपका यूपीआई पिन है दोस्तों आपको अपने यूपीआई पिन डाल देना होगा। यूपीआई पिन आप दोस्तों जैसे ही डाल लेते हैं उसके बाद दोस्तों जो भी आपका बैलेंस होगा वो आपको उधर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप कुछ इस तरीके से Google Pay bank balance problem को आप सोल्व कर सकते हैं। सो I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो के रिलेटेड आपका एनी कोई क्वेश्चन है तो दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं, मैं उधर आपको रिप्लाई दे दूंगा। सो दोस्तों आज के लिए बस इतने ही, मिलते हैं किसी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।